नमस्कार सभी को, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पे। आइए देखते हैं एक जो एनालाइज और आपके हिसाब से क्या सिस्टम है और क्या होने वाला है। ठीक है, S S H S S C group D ये काम कर लो, कट ऑफ 50 ही जाएगी अगर यह हुआ तो। क्या कारण हो सकता है जी, 50 भी जा सकती है और 50 किसकी जा सकती है, सारी बातें हम समझते हैं एक एक करके। video को पूरा देखना और अपनी राय जरूर देना। अगर ऐसा हम करते हैं तो वैकेंसी कम हो सकती है क्या, वैकेंसी ज़्यादा, ये वैकेंसी घट सकती है क्या, बढ़ सकती है क्या? एक बात आप मेरी कान खोल के सुन लो, अगर आपके नंबर 60 के लगभग बनते हैं तो ठीक है, एक हमारे पास group c है और एक हमारे पास group d है, ठीक है, लगभग दोनों की बयालीस तैंतालीस हजार पोस्ट है। ठीक है, अगर हम group c की बात करें तो पेपर group d और सी दोनों का बच्चों ने दिया है, सी का देंगे आगे वो सी का भी देंगे और डी में भी सिलेक्शन लेंगे और सी में भी लेंगे। यानी मान के चलो मैं पाँच से छह हजार बच्चे ऐसे मानता हूँ, ठीक है ना, पाँच से छह हजार बच्चे ऐसे मानता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फायदा रहेगा, आप सुने video को। और पाँच से छह हजार बच्चे, ये जो पाँच से छह हजार बच्चे हैं वो ये कहाँ सिलेक्शन लेंगे, दोनों जगह सिलेक्शन लेंगे, याद रखना ये बात। पाँच से छह हजार बच्चे कहाँ लेंगे, दोनों जगह सिलेक्शन लेंगे, यानी सी में भी वही सिलेक्शन लेंगे और डी में भी लेंगे, क्योंकि नॉर्मल पेपर है, आपको पेपर की कट ऑफ भी पता चल गई होगी। लेकिन कट ऑफ दस नंबर से कम जा सकती है, दस नंबर तक कम जा सकती है, उसका कारण ये होगा दस नंबर तक कम जाना है तो आपको कुछ करना पड़ेगा, आपको आवाज उठानी पड़ेगी। सर जी हमें क्या करना है, बोलो सर जी हमें आपको करना है कुछ ना कुछ, सब मिलके करेंगे तभी होगा, आप अकेले भी नहीं कर पाओगे, सब मिलके करेंगे तभी होगा, इसके लिए आवाज उठानी पड़ेगी। अगर बात करें आप group c की वैकेंसी जो है अगर पहले हो जाए, जैसे इकतीस अक्टूबर को आपका सिस्टम होने वाला है, ठीक है ना, डेट डाट डाली गई है, तो उसके अंदर कोर्ट के अंदर अगर ये केस इकतीस को फारिग हो जाए, जैसा भी हो वैसा भी, और group c की वैकेंसी का एग्जाम ले ले सारी की सारी का, ठीक है, और एग्जाम लेने के बाद, ठीक है, इसका ज्वाइनिंग वगैरह result निकाल दे जल्दी से, ठीक है, और उसके बाद में, उसके बाद में group d का निकालते हैं, group d का निकाल दें, उस group d का result क्या हो बाद में आए। कुछ तो नाराज हो जाएंगे, उसका कारण ये होगा आप नाराज हो जाओगे, लेकिन आपको भी फायदा, आपको नुकसान नहीं होने वाला कहीं पे भी। अगर आपको ये लगता है भी आपका नुकसान हो सके, कहीं नुकसान नहीं होने वाला, ठीक है। तो group d का result बाद में निकाला जाए, group d का result अगर बाद में निकाला जाए तो आपकी क्या हो सकती है, मेरिट, यानी पाँच हजार छह हजार बच्चे। मान लो ग्रुप डी के अंदर पाँच से छह हजार बच्चों ने क्या किया, वो ज्वाइनिंग कर ली, ठीक है, और ज्वाइनिंग करने के बाद ग्रुप डी के अंदर, ग्रुप डी में ज्वाइनिंग कर ली और उनका सी का result आया जैसे ही, तो वो ये पक्का छोड़ के जाएंगे और किस में चले जाएंगे, ज्वाइनिंग किस में करेंगे, तो क्योंकि वैकेंसी जो अच्छी होगी उसमें करेंगे, वैकेंसी सी में चले जाएंगे। यानी ये वैकेंसी कितनी कम हो गई, पाँच हज़ार। तो आप आराम से मान के चलो भी पाँच से छः हज़ार में से पाँच हज़ार निकाल दो तो ये वैकेंसी कितनी रह जाती है आपकी, आठ हज़ार वैकेंसी पे ही सौदा अटका हुआ है। यानी पाँच हज़ार वैकेंसी गायब हो जाएंगी और पीछे भी हुई थी आपको पता ही है, तो बच्चों का नुकसान हो जाएगा। अगर ऐसा कर लो तो ये पाँच हज़ार बच्चे जो हैं, वैकेंसी तो आराम से खाली होगी, पीछे भी खाली हुई, आपने देखा अठारह हज़ार में से कितनी वैकेंसी खाली होगी, बारह तेरह हज़ार बच्चे बचे थे, ठीक है। तो उसका कारण यही था, वही कारण था, सेम का सेम डिट्टो कारण था, ठीक है ना। तो ये कारण अगर ग्रुप डी का बाद में result दिया जाए तो मेरिट क्या होगी, कम जाएगी भाई। अगर एक महीने बाद आपको result मिल जाए और एक महीने बाद आपको ज्वाइनिंग मिल जाए और एक डेढ़ महीने बाद आपको ज्वाइनिंग मिले या दो महीने बाद ज्वाइनिंग मिल जाए, लेकिन ज्वाइनिंग मिल जाए, आपको दुख तो नहीं है ना कोई भी, ठीक है ना। और उससे पहले result आ जाए और ज्वाइनिंग आपको न मिले, कम नंबर वालों को नॉर्मल सी बात नहीं मिलेगी, तो कम नंबर वालों को ज्वाइनिंग लेनी है। अगर साठ और पैंसठ के बीच में आपके नंबर बनते हैं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। बस इतना हो जाए भी, क्या हो जाए भी, group c का पहले हो जाए, तो इसके लिए आपको मुहिम चलानी पड़ेगी। आप टेलीग्राम लिंक दिया हुआ है नीचे, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहीं कुछ करने वाले हैं आप, ठीक है ना, आपको कुछ ना कुछ बताया जाएगा, ठीक है। तो टेलीग्राम में भी ये कैसे किया जा सकता है इसके बारे में हम पूरी जानकारी, पूरी एक एक चीज को निकालेंगे और आपको बताएंगे। भी ज्वाइनिंग group D की बाद में हो, अगर group c की ज्वाइनिंग पहले हो तो ये वैकेंसी, क्योंकि वेटिंग वेटिंग लगाने का फंडा खत्म है, स्पष्ट बात है। बोलो पांच नंबर से घट जाएगा, कुछ नहीं घटेगा भाई, इतना फर्क नहीं पड़ेगा। पांच नंबर अगर चॉइस दी जाएगी ग्रुप डी में लेना है या सी में लेना है, तो पहले जो ज्वाइनिंग ले रहा है ना बच्चा, जिसको पहले इसमें ग्रुप डी में होने के चांसेस है, तो वो ग्रुप डी में लेगा, ध्यान रखना, क्योंकि अपने पेट पे लात कोई नहीं मारना चाहता, क्योंकि वो उसे पता है, उसे भरोसा नहीं है इस वैकेंसी पे अभी तक, तो वो पहले ग्रुप डी को ज्वाइन करेगा। वो कहेगा यार जाओ मिलती है ले लें, बाद में देख लेंगे, सी नंबर नंबर इसी में ले लें। और आप अगर होते आप क्या सोचते, सो अपने पे लेके देखो, आप अगर सी में जाना है, अभी सी में आपका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन सौ परसेंट तो नहीं श्योर हो, ठीक है ना, हो जाएगा, result थोड़ी आ गया, हो जाएगा, लेकिन उससे पहले आपका ग्रुप डी में पांच नंबर लेने से हो रहा है, तो आप कहोगे अरे सी का क्या भरोसा है, पहले ग्रुप डी में ले लेते हैं, तो पांच नंबर पहले आप ग्रुप डी में सेलेक्ट कर लोगे। आप पे सोच के देखो, कोई नहीं लेगा भाई, जिसके ऊपर जिसको गरीबी दिख रही है ना, जो बेरोजगारी दिख रही है, झलक दिखाई दे रही है, उसे पता है ये बात, वो लेगा। उसके नंबर अगर पाँच नंबर से सिलेक्शन होता है, अभी पाँच नंबर ले लें, सिलेक्शन हो गया तो बढ़िया, ना हुआ तो फिर पाँच नंबर जुड़े ही नहीं, नौकरी नहीं है सरकार की। भी ये थोड़ी अभी ज्वाइनिंग नहीं हुआ आपकी GROUP D के अंदर और आपको पाँच नंबर आपने ले लिए, फिर कहेगा GROUP D में आपका सिलेक्शन नहीं होगा, अभी GROUP D में नहीं हुआ, सी में भी पाँच नंबर नहीं देंगे, ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है ना। तो इसलिए आप ज्वाइन कर लीजिएगा, नहीं ज्वाइनिंग पहले करवा ले, group c की अगर ज्वाइनिंग पहले करवा ले तो GROUP D की मेरिट दस नंबर तक कम जाएगी, किसी से पूछ लेना चाहिए। दस ना तो सात आठ नंबर तो आराम से घटेगा, क्योंकि वो पाँच हजार बच्चे हैं वो यहाँ पर रिपीट नहीं होंगे, और रिपीट नहीं होंगे तो इसका मतलब नीचे वाले बच्चों का फायदा हो जाएगा। बाकी आप जैसा भी सोचते हो कमेंट करके जरूर बताइएगा। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको बताएंगे या आगे video बना के बताएंगे भी किस तरीके से कोई ट्विटर ट्विटर से अभियान चलाएं, कुछ ना कुछ किया जाए, इकतीस तारीख को सिस्टम बन जाए, आपका केस फारिग हो जाए और ग्यारहवें महीने के अंदर सी की वैकेंसी फाइनल कर दे, क्योंकि सारे बच्चे जितने देख रहे हैं वो सी का भी एग्जाम देने वाले हैं, कोई टेक्निकल का देंगे, कोई नॉन टेक्निकल का देंगे, तो आपको फायदा होने वाला है, ठीक है। तो बाकी आप क्या कहना चाहते हो कमेंट में ज़रूर बताएं, ठीक है ना। अगर अच्छी लगी जानकारी कमेंट जरूर करें, अच्छी जानकारी लगी तो video को लाइक करें, video को share करने का काम करें, चैनल को सब्सक्राइब करने का काम करें, और ये आप जुड़ो रहो, बस करते हैं कुछ ना कुछ, ठीक है ना, कुछ क्योंकि बच्चे रिपीट ना हो, बस बच्चे रिपीट ना हो और पाँच से छः हज़ार बच्चों का फायदा हो, ठीक है ना। तो हम तो फायदे के लिए कर रहे हैं, बाकी आप जैसा सोचते हो, ठीक है ना, आपको क्या लगता है आप अपने कमेंट में लिखें, उसके हिसाब से आप आगे मुहिम चलाएंगे, कोई ना कोई कोई सिस्टम बनाएंगे, आवाज़ उठाएंगे थोड़ी बहुत, ठीक है ना, अगर सुनी जा सके तो हम कोशिश कर सकते हैं, और कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, कुछ ना कुछ हमें मिलेगा। इकतीस तारीख को ना तो जल्दी डेट मिल जाएगी हाई कोर्ट से, और जल्दी डेट मिलके अगर इकतीस तारीख को भी ना हुआ तो मतलब लंबी डेट नहीं देंगे भी ये रोड़ा चल रहा है जी, थोड़ा सा सिस्टम बना के चलो। तो बच्चों की जब आवाज़ उठती है तो सरकार के भी कान खड़े हो जाते हैं भाई, तब क्योंकि इलेक्शन नज़दीक है तो अब सुना जाएगा, हर बात आपकी सुनी जाएगी, तो सुनने के लिए आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। बाकी आपकी मर्जी है, जैसा आप चाहते हो भी नहीं करेंगे हम तो नहीं करेंगे जी, नहीं करेंगे, जो हो रहा है होने दो, तो आपकी मर्जी है, हम कौन होते हैं फिर, ठीक है ना। ना तो मैंने GROUP D का पेपर दिया है, ना मेरे को GROUP D में लगना है, ठीक है, तो मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन बच्चों का फायदा हो जाए और ज़्यादा से ज़्यादा घरों के अंदर चिराग जले, बस इतना ही हम करने के लिए, ताकि group c वाली वैकेंसी है वो भी इसी सरकार के द्वारा पूरी कर ली जाए और तीस पैंतीस हज़ार सीधा सीधा फायदा है, तीस पैंतीस हज़ार बेरोजगारी कुछ कम हो, ठीक है ना, बेरोजगारी कुछ कम होगी तो फायदा भी होगा, ठीक। तो हम तो इतना ही कहेंगे आज के लिए। अच्छा लगे तो बताना भी इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, आप अपनी राय जरूर दें कमेंट के अंदर। जय हिंद जय भारत, मिलते हैं अगली video के साथ। भगवान आपका भला करे और जल्द से जल्द आपको सिलेक्शन दे। जय हिंद।